तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने Against The God के पिछले पार्ट में देख ही लिया था, युंची का जो दादा होता है वो युंची को बचाने के लिए ना सुसाइड कर लेता है और जो युंची भी होता है वो ना उस फॉर्मेशन के अंदर से बाहर निकल आता है और फिर जो युंची होता है उसको पता चलता है कि जो कैंगयू ना उसकी शादी होने वाली है। अब हमारे पार्ट की शुरुआत होती है। फिर हम लोग ना युंची को देखते हैं जो एक बहुत ही ज़्यादा बड़े बर्ड के ऊपर सवार होता है और ये जो बर्ड होता है ये युंची को ना सेकंड यंग मास्टर देता है हेवन फोर्ट विला का और वो शादी के अंदर ना बिन बुलाया मेहमान बनने के लिए जा रहा होता है। फिर हमारा फिर ना कैंगयून के फादर के ऊपर शिफ्ट होता है जो अपने नौकर को बुलाता है और कहता है कि जल्दी करो और मुझे कैंगयून के पास ले जाओ। ये उनके वो जो नौकर होता है वो कहता है कि अब आपकी बॉडी के अंदर इतनी ताकत नहीं बची कि आप कहीं जा सको। लेकिन उसका जो फादर होता है वो कहता है कि नहीं भाई, आज मैं हर सूरत में जाऊंगा, अगर आज मैं ना गया ना मुझे लगता है कि मैं अपनी बेटी को हमेशा के लिए खो दूंगा। लेकिन अचानक फिर ना वहाँ पर पीछे से एक और बंदा आ जाता है और वो कहता है जल्दी करो और बादशाह की सवारी तैयार कर, अगर बादशाह जी जाना चाहते हैं तो हम उनको लेकर जाएंगे हर सूरत में आज। ये जो बंदा होता है इसका जो नाम होता है वो होता है डोंग फेंग फू और ये half emperor profound realm level पे होता है। फिर हमारा सीन शिफ्ट होता है और हम लोग देखते हैं वहाँ पर ना बाहर सारे इंपीरियल पैलेस के ना एल्डर्स खड़े होते हैं और वहाँ पर जो फैंग जुशैन होता है वो भी अपनी बारात लेके आ जाता है। फिर जो फैंग जुशैन होता है वो कहता है कि आज तो एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा दिन है, कहता है तुम सबका जो मुंह है वो गली हुई मूली की तरह क्यों लग रहा है। लेकिन फिर अचानक फिर ना वहाँ पर एम्परर भी आ जाता है और जो फैंग जुशैन होता है वो ना एम्परर को रिस्पेक्ट देने लग जाता है और कहता है कि आपको ठीक होता देखकर बहुत ही ज़्यादा खुशी हो रही है। ये उनके जो एम्परर होता है वो कहता है कि तेरी अभी तक मेरी बेटी के साथ शादी नहीं हुई, इस वजह से पहले से रिश्तेदारी ना जोड़ ले मुझसे। फिर वहाँ पर ना कैंगजुन भी आ जाती है जो एकदम पटाखा लग रही होती है, जिसको देखकर जो फैंग जुशैन होता है उसकी तो लाल ही टपकने लग जाती है। फिर जो फैंग जुशैन होता है वो ना प्रिंसेस कैंगयू कहता है, कहता है क्या अब हम लोग चले। ये उनके जो प्रिंसेस कैंगयू होती है वो बीच में बोल पड़ती है और कहते हैं कि स्पिरिट फ्लावर का है। फिर जो फैंग जुशैन होता है वो ना स्पिरिट फ्लावर अपने पास से बाहर निकाल लेता है और कहता है कि जैसा कि मैंने वादा किया था। कैंगयून होती है वो उसी वक्त ना फैंग जुशैन के हाथों से ना वो फ्लावर छीन लेती है और सीधा लेकर अपने फादर के पास चली जाती है और अपने फादर को जाके सीधा वो फ्लावर दे देती है और कहते हैं कि अब मैं आपको और ज़्यादा कंपनी नहीं दे सकती और कहते हैं कि अब आप हमेशा अपना ख्याल रखना और ये लफ्ज़ कह के वहाँ से जाने लग जाती है। फिर हमारा सीन वापस फिर ना शिफ्ट होता है और हम लोग देखते हैं कि उस घोड़े के ऊपर से फिर से वो गधा दोबारा बैठ जाता है और वहाँ से जाने लग जाता है। लेकिन उसी वक्त ना फितना टाइप लोग आसमान की तरफ देख के कहते कहते वो देखो आसमान के ऊपर वो क्या चीज़ है। और फिर हम आसमान की तरफ देखते हैं जहाँ आसमान पर ना एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा परिंदा उड़ा होता है और उस परिंदे के ऊपर फिर ना सीधा एक इंसान उतरता है और वो सीधा आके ज़मीन के ऊपर लैंडिंग करता है और इर्द गिर्द बहुत ही ज़्यादा बड़ा ब्लास्ट हो जाता है जिस वजह से। और जब हम उस बंदे को देखते हैं तो वो हमारा युंची होता है जो एकदम हीरो वाली एंट्री मारता है। ये देखकर जो फैंग जो शैन होता है उसकी तो हवा ही वहीं से निकल जाती है और वो कहता है कि युंची तू जिंदा कैसे है। फिर इर्द गिर्द के ना फितना टाइप लोग आपस में बातें करते हुए कहते कहते ये बड़ी तलवार देखकर लग रहा है ये बंदा युंची है। कहते मगर ये क्या, ये तो एक साल पहले मर नहीं गया था। फिर जो युंची होता है वो कहते हैं मुझे मारना आसान नहीं है क्योंकि मेरी जो लाइफ है वो बहुत ही ज़्यादा ज़िद्दी है और कहता है तू अगर जिंदा रह सकता है तो मुझ जैसा बंदा कैसे इतनी आसानी से मर सकता है। और कहता है मुझे लगता है कि तू मुझे जिंदा देखकर ज़रा भी खुश नहीं हुआ।
ये उनकी जो फैंग जुशैन होता है वो कहता है कि हाँ मैं वाकई में तो ये जिंदा देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि हमारा जो बर्निंग क्लैन है वो तो ये खुद अपने हाथों से ही मारना चाहता है, क्योंकि तूने हमारे बर्निंग क्लैन के सेकंड यंग मास्टर को जो मारा है। फिर अचानक फिर ना फैंग जुशैन के पीछे फिर ना वो कमीने वाला एल्डर आ जाता है और वो कहते हैं कि मैं युंची को यहीं पर टपका के सीधा इसको मार के अपने क्लैन के अंदर लेकर जाऊंगा। ये उनकी जो फैंग जुशैन होता है वो कहता है कि आपको यहाँ पर कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। फिर जो फैंग जुशैन होता है वो युंची को कहता है कहता है युंची आज मैं तो यहाँ फिर ना जिंदा बच के जाने दूंगा, क्योंकि आज मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा बड़ा दिन है। और कहता है अगर मेरे सेकंड ब्रदर को मारने वाली जो बात रह गई उसका हिसाब हम लोग बाद में आके तेरे साथ बराबर करेंगे, इसलिए जल्दी करो यहाँ से फूट ले। युंची तो वहाँ पे नहीं जाता, मगर जो फैंग जुशैन की जो दुल्हन बनने वाली होती है वो फैंग जुशैन के पास से भाग के सीधा युंची के पास आ जाती है और आके युंची को फिर गले लगा लेती है। और फिर जो कैंगन होते हैं वो युंची को गले लगाते हुए कहते कहते मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी है कि तुम बिल्कुल ठीक ठाक हो। ये उनकी जो युंची होता है वो कहता है कि शुक्र है मैं वक्त पे वापस आ गया हूँ, और कहता है मैंने सीनियर सिस्टर को ये हरकत करने से रोक लिया है। फिर जो कैंगन होते हैं वो युंची को समझाने लग जाती है और कहते हैं तुम जो देख रहे हो ये वो बिल्कुल भी नहीं है। फिर जो युंची होता है वो कहता है कि मैं सब जानता हूँ, तुम्हें मुझे समझाने की ज़रूरत नहीं है। और युंची उसी वक्त ना एक छुरा बाहर निकाल लेता है और ये वही छुरा होता है जिसको कैंगयून ना फैंग जुशैन से शादी करने से पहले ही अपने आप को मारने के लिए इस्तेमाल करने वाली होती है। और फिर जो युंची होता है वो छुरा उसी वक्त ना अपने सीने के अंदर ही मार देता है और कहता है कि ये मेरी सज़ा है, क्योंकि तुम्हें ना मेरी वजह से इतना कुछ बर्दाश्त करना पड़ रहा है। और फिर जो कैंगयून होते हैं वो उसी वक्त ना युंची को गले लगा लेती है और कहती है कि मैं सिर्फ तुमसे ही शादी करना चाहती हूँ हर सूरत में। ये सुन के जो फैंग जुशैन होता है उसकी शक्ल ऐसी हो जाती है जैसे वो कई दिनों से वॉशरूम ही ना गया हो। और वो कहता है युंची कमीने आज मैं तुझे हर सूरत में मार दूंगा, यहाँ तक कि तेरी जो बॉडी होगी ना उसकी मैं दस हज़ार टुकड़े कर दूंगा पकड़ के। और फिर जो युंची होता है वो भी अपनी तलवार बाहर निकाल लेता है और कहता है जो भी मेरी बीवी की तरफ आंख उठा के देखता है मैं उसकी आंखें ही बाहर निकाल लेता हूँ। फिर ये जो फैंग जुशैन होता है ये अपने घोड़े के ऊपर बैठे हुए कहता है कहता है जल्दी करो और जाके युंची को मार दो। ये उनके उसके जितने भी जो गुंडे लोग होते हैं वो तेजी से ना युंची की तरफ अटैक करने के लिए आगे बढ़ जाते हैं। और हम लोग ना उस चपड़ गंजू एल्डर को भी देखते हैं, वो भी युंची के ऊपर अटैक करने के लिए आगे आ जाता है उसी वक्त। लेकिन अचानक फिर ना युंची के सामने ना डोंग फैंग वू आ जाता है और फिर वो जो डोंग फैंग वू होता है वो उस चपड़ गंजू एल्डर को कहता है कहता है कि तो शर्म नहीं आती तो अपने फितने से छोटे लड़के के ऊपर अटैक करता है, कहता है जिसकी उम्र अभी बीस साल भी नहीं हुई। ये सुन के वो जो चपड़ गंजू एल्डर होता है वो उसी वक्त कहता है कहता है डोंग फैंग वू ये तेरा मामला नहीं है, इस वजह से तू हमारे बीच में से हट जा। फिर पीछे से जो युंची होता है वो भी आगे आ जाता है और वो कहता है कि ये चपड़ गंजू एल्डर बिल्कुल ठीक कह रहा है, आप हमारे बीच के मामले में ना आए, इससे इंपीरियल फैमिली का कोई भी लेना देना नहीं है, मैं नहीं चाहता कि इंपीरियल फैमिली भी हमारे झंझट के बीच में आके फंस जाए। और कहता है कि आप बस प्रिंसेस कैंग्यू को प्रोटेक्ट करें, बाकी सबको मैं पकड़ के निपटा दूंगा। ये सुन के वो जो डोंग फैंग वो होता है वो इस बात के लिए मान जाता है और वो कहता है चल ठीक है, अगर तू ज़्यादा ही अपने आप को शेर खान समझता है तो मैं क्या कर सकता हूँ अब। फिर जो युंची होता है वो फैंग जुशैन को कहता है कहता है प्रिंसेस कैंग्यू मेरी औरत है और कहता है तू उसके एक बाल को भी छूने के काबिल नहीं है। फिर बर्निंग क्लैन के कई सारे जो लोग होते हैं वो युंची के ऊपर जाके अटैक कर देते हैं, मगर जो युंची होता है वो उन सबको एक एक करके टपका देता है पकड़ के। फिर फैंग जुशैन के साथ ना एक और एल्डर आके खड़ा हो जाता है और वो कहता है कि जितना सुना था युंची की ताकत के बारे में, युंची की ताकत उससे भी ज़्यादा खतरनाक है।
और कहते हैं अगर युनची इस तरीके से ही चलता रहा और इतना ही ज़्यादा ताकतवर होता रहा ना तो एक दिन ये इतना ताकतवर हो जाएगा पूरे के पूरे बर्निंग क्लैन को एक झटके में ही उड़ा देगा पकड़ के। और कहते हैं लेकिन अभी ये इतना ज़्यादा ताकतवर नहीं है, इस वजह से इसको यहाँ पे नहीं आना चाहिए था, इस वजह से इसने एक बहुत ही ज़्यादा बड़ी गलती कर दी आज। फिर जो फैंग जुशान होता है वो अपने अंकल को कहता है कहता है क्या आप युनची को मारने के लिए आगे नहीं जाएंगे? ये सुन के वो जो एल्डर होते हैं वो कहते हैं कि नहीं मैं इस बच्चे के साथ नहीं लड़ना चाहता, ये मेरे काबिल ही नहीं है लड़ने के। और कहते हैं मेरा इस टाइम मेन मकसद यहाँ पर सिर्फ तुम्हें प्रोटेक्ट करना है और कुछ भी नहीं। फिर हमें ना युनची को दिखाया जाता है जो बर्निंग क्लैन के एक के बाद एक स्टूडेंट को पकड़ के टपका ही जा रहा होता है। अब ये देखकर वो जो एल्डर होता है उसकी भी थोड़ी बहुत जर रही होती है और वो कहता है कि ये तो एक नंबर का कमीना है, एक के बाद एक हमारे हर एक स्टूडेंट को मारी जा रहा है। और फिर वो जो एल्डर होता है वो कहता है कि ये जो युनची कमीना है ये इतनी ज़्यादा छोटी उम्र में इतना ज़्यादा जालिम है। ये देखकर जो फैंग जो शहर होता है वो कहता है कहता है कि अब आपको अपने और ज़्यादा स्टेटस की परवाह नहीं करनी चाहिए, अगर आप ऐसे ही खड़े रहोगे ना मुंह देखते तो युनची एक के बाद एक हमारे हर एक स्टूडेंट को मार ही देगा आज यहाँ पर। फिर एक और एल्डर जो होता है वो सीधा जाके युनची के ऊपर अटैक कर देता है। ये देखकर जो युनची होता है वो अपनी फोनिक फ्लेम को एक्टिवेट कर लेता है, जिस वजह से ना वहाँ पर एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा फायर लोटस बना हुआ आ जाता है। ये देखकर फैंग जुशैन और वो जो एल्डर होता है उसके तो पसीने ही छूटने लग जाते हैं और वो कहता है युनची के पास इसका मतलब है सच में फोनिक फ्लेम है, जो खबरें युनची के बारे में थी वो सारी सच है। फिर हमें दिखाया जाता है जब युनची का जो फ्लेम लोटस होता है वो वहाँ पे आके ब्लास्ट होता है ना तो वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा तबाही मच जाती है। फिर हमें ना उस चपड़ गंजू कमीने एल्डर को एक दफ़ा फिर दिखाया जाता है जो इस अटैक की वजह से सदमे में ही आ जाता है और वो उसी अपना आसमान में छलांग मार के युनची के ऊपर एक और पावरफुल अटैक कर देता है और कहता है युनची आज तो यार सूरत में मैं मार दूंगा। ये देखकर जो युनची होता है वो उसी वक्त ना अपने ऊपर एक शील्ड चढ़ा लेता है, जिस वजह से ना आसमान में एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा ब्लास्ट हो जाता है। और फिर जो युनची होता है वो सीधा ना फैंग जुशैन के ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ जाता है, लेकिन जो फैंग जुशैन के साथ जो एल्डर होता है वो उसी वक्त ना युनची के आगे आ जाता है और युनची का जो अटैक होता है वो रोक लेता है। और फिर वो एल्डर कहता है कहता है कि अब मुझे अपनी इज्जत की कोई भी परवाह नहीं है, अब मैं युनची तो ये हर सूरत में मार दूंगा यहाँ पर। फिर अचानक से वो जो एल्डर होता है वो ना युनची के ऊपर ना अपनी तलवार से अटैक कर देता है, मगर जो युनची होता है उसको उसकी तलवार के अटैक से कुछ भी नहीं होता। ये देखकर उस एल्डर के तो पसीने छूटने लग जाते हैं और कहता है ऐसे कैसे हो सकता है। कहते हैं मेरी जो तलवार है ये स्काई प्रोफाउंड रिलम लेवल के वॉरियर को भी दो टुकड़ों में बांट के रख देगी। फिर जो युनची होता है वो हल्का सा मुस्कुराता है और सीधा अपना एक अटैक ना उस कमीने एल्डर के ऊपर कर देता है, जिस वजह से वो जो एल्डर होता है वो सीधा बाउंड्री के बाहर जाकर गिरता है। फिर जब थोड़ी देर बाद वो एल्डर खड़ा होता है तब वो देखते हैं जो युनची होता है उसने ना फैंग जुशैन को अपने हाथों में पकड़ा हुआ होता है और उसकी गर्दन दबा रहा होता है जोर से। फिर जो युनची होता है वो फैंग जुशैन को कहता है कहता है कि अब बता कमीने, पहले तू कह रहा था कि तू मेरे साथ बहुत ही ज़्यादा बुरा सलूक करेगा और बहुत ही ज़्यादा मुर्गियों की तरह तू उछल रहा था। और फिर युनची कहते हैं तूने मुझे कहा था कि तू मुझे ना कुछ दिन जिंदा रहने देगा, अब मुझे ये बता कि मैं तुझे कितने सेकंड और जिंदा रहने दूँ। फिर फैंग जुशैन के साथ जो एल्डर उसकी प्रोटेक्शन के लिए आया था वो युनची को धमकी देते हुए कहता है कहता है कि अगर तूने आज फैंग जुशैन को मार दिया ना तो तू बर्निंग क्लैन का हमेशा के लिए दुश्मन बन जाएगा। ये सुन के जो युनची होता है वो कहता है तू तो ऐसे कह रहा है जैसे आज भी मैं बर्निंग क्लैन का बहुत ही ज़्यादा अच्छा दोस्त हूँ।
और फैंग जुशैन को सीधा उठाकर उसी वक्त ज़मीन पे ही पटक देता है। फिर हमें ना वो चपड़ गंजू एल्डर दोबारा से दिखाया जाता है, जो अब भी युंची को धमकियां देने में लगा पड़ा होता है। और वो कहता है कि अगर तूने फैंग जुशैन की एक उंगली को भी छुआ ना तो तेरे साथ हम बहुत ही ज़्यादा बुरा करेंगे और तुझे पकड़ के बहुत ही ज़्यादा गंदी मौत मारेंगे। ये सुन के जो युंची होता है उसको बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो कहता है तूने अभी क्या बकवास की है, कहते तुम मुझसे माफिया मांगने के बजाय तो अब भी मुझे धमकी दे रहा है, कहता तो ये तो सबक सिखाना ही पड़ेगा। और फिर युंची कहता है कि तूने अभी कहा कि अगर मैंने फैंग जुशैन की एक उंगली को भी छुआ तो, तो तुम मुझे बहुत ही ज़्यादा बुरी मौत मारेगा। और फिर युंची कहता है चलो ठीक है, अब हम लोग इस चीज़ को भी टेस्ट करके देख ही लेते हैं। और फिर जो युंची होता है वो ना फैंग जुशैन को ना बालों से पकड़ के ऊपर उठा लेता है और उसकी गर्दन के ऊपर ना तलवार रख देता है। और फिर युंची कहता है बुढ़े आंखें फाड़ के देख, देख मैं तेरे यंग मास्टर की कुत्ते वाली कर रहा हूँ, तू अब तक मुझे बुरी मौत मारने के लिए क्यों नहीं आया। ये सुन के वो जो बुढ़ा होता है वो ऊपर से नीचे तक भुन जाता है और वो कहता है कमीने युंची मैं तुझे एक दिन ज़रूर मार दूंगा पकड़ के। और फिर पीछे से वो वाला एल्डर आ जाता है जो फैंग जुशैन को प्रोटेक्ट कर रहा होता है और वो कहता है बुढ़े तू अपना मुंह बंद रख। और कहता है अगर तू उसको इस तरीके से गुस्सा दिलवाता रहेगा ना तो वो वाकई में हमारे यंग मास्टर को पकड़ के लंबा कर देगा। और फिर वो जो दूसरा एल्डर होता है वो युंची के सामने आ जाता है और युंची के साथ ऐसे बात करने लग जाता है जैसे युंची उसका दामाद है। और फिर वो एल्डर युंची को कहता है, कहता है क्यों ना हम लोग ना बैठ के बात करते हैं, कहता तुम जैसे ही हमारे यंग मास्टर को छोड़ देंगे हम तुम्हें यहाँ से चुपचाप जाने देंगे और तुम जो भी कहोगे हम वो भी करेंगे। उसको ऐसा बोलता देख के जो युंची होता है वो मुस्कुराने लग जाता है और कहता है कि मैं इसी तरीके का तो एटीट्यूड देखना चाहता था तुम लोगों से। और यहीं पे हमारा ये वाला पार्ट खत्म हो जाता है। और अगर अभी तक आप लोगों ने वर्ल्ड डिफाइनिंग डान गॉड देखना शुरू नहीं किया तो उसको भी आप लोग देख सकते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा कमाल की सीरीज है। उसको ही मैं इसी चैनल के ऊपर एक्सप्लेन कर रहा हूँ, उसका जो लिंक होगा उसको ही मैं एंड स्क्रीन पर लगा दूंगा। मैं मिलता हूँ आपसे एक और बिल्कुल न्यू वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखना।